Hello students, how are you? I hope you are all doing well. Okay, I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सभी सुरक्षित होंगे। ओके, आज हम स्टार्ट करते हैं आपके हिंदी गुलमोहर का पाठ चार। ओके, हिंदी गुलमोहर का पाठ चार स्टार्ट करते हैं। इसके पहले के थ्री चैप्टर्स तक आपके अप्रैल मंथ में हो चुके हैं, तो आप इन इतने कंप्लीट जो कोर्स हुआ है इसके आप अपनी कॉपी में कंप्लीट करेंगे। ओके, हम स्टार्ट करते हैं आज पाठ चार, नौकर की मूर्खता। ओके, नौकर की मूर्खता। मेरे साथ साथ आप भी रिपीट कीजिएगा। ओके, हम रीड करेंगे। एक बार एक मालिक ने अपने नौकर से कहा, बैगन बहुत अच्छा लगता है, है ना, आज हम बैगन खाएँगे। मालिक की बात मालिक की बात सुनकर नौकर बोला, हाँ मालिक, अवश्य खाइए, यह तो सारी सब्जियों का राजा है, तभी तो इसके सिर पर मुकुट है। मुकुट मीन्स ताज, जो राजा महाराजा पहनते हैं मुकुट, वही है क्या, ताज। ओके, मालिक के कहने पर नौकर ने बैंगन बना दिया और मालिक ने जी भरकर खाया। शाम को अचानक मालिक के पेट में दर्द होने लगा। उसने नौकर को बुलाकर कहा, बैंगन बहुत बुरा होता है, जब से खाया है तब से पेट में दर्द हो रहा है, आज के बाद मैं कभी बैंगन नहीं खाऊंगा। ओके, तो नौकर खड़े खड़े सिर हिलाता रहा और मालिक की बात खत्म होते ही बोला, बिल्कुल मालिक, बैंगन तो होता ही बहुत बुरा है, तभी तो भगवान ने तभी तो भगवान ने इसका रंग काला बनाया और नाम भी बैगुण रख दिया। बैगुण मीन्स बिना गुण का, है ना, जिसमें कोई भी गुण ना हो उसे बैगुण बोला गया। ओके, बेगुण। नौकर की बात सुनकर मालिक हैरान हो गया, है ना, मतलब परेशान हो गया, सोचने लगा, हैरान हुआ और बोला, सुबह तो तुम इसकी बहुत तारीफ, है ना, प्रशंसा कर रहे थे, अब क्या हो गया, सब्जियों का यह राजा बेगुण कैसे बन गया।
ओके, ये एक पेज हमने रीड किया, आप भी इसे फिर से रीड कीजिएगा। ओके, चलिए एक बार फिर से पढ़ते हैं ताकि आपसे मात्राओं की गलतियां ना हो और आप उन्हें स्पष्ट बोलें, सही उच्चारण करके बोलें। ओके, चलिए फिर से बोलेंगे हम पाठ चार, है ना, नौकर की मूर्खता। ओके, एक बार एक मालिक ने अपने नौकर से कहा, बैंगन बहुत अच्छा लगता है, आज हम बैंगन खाएंगे। मालिक की बात सुनकर नौकर बोला, हाँ मालिक, अवश्य खाइए, यह तो सारी सब्जियों का राजा है, तभी तो इसके सिर पर मुकुट है। मालिक के कहने पर नौकर ने बैंगन बना दिया और मालिक ने जी भरकर खाया। शाम को अचानक, है ना, एकदम से मालिक के पेट में दर्द होने लगा। उसने नौकर को बुलाकर कहा, बैंगन बहुत बुरा होता है, जब से खाया है तब से पेट में दर्द हो रहा है। आज के बाद मैं कभी बैंगन नहीं खाऊंगा। नौकर खड़े खड़े सिर हिलाता रहा और मालिक की बात खत्म होते ही बोला, बिल्कुल मालिक, बैंगन तो होता ही बहुत बुरा है। ओके, क्या बोला? बैंगन तो होता ही बहुत बुरा है, तभी तो भगवान ने इसका रंग काला बनाया और नाम भी बैगुण रख दिया। बैगुण मीन्स बिना गुण का, जिसमें कोई भी गुण ना हो। तो नौकर की बात सुनकर मालिक हैरान हुआ और बोला, सुबह तो तुम इसकी बहुत तारीफ कर रहे थे, अब क्या हो गया? सब्जियों का यह राजा बेगुण कैसे बन गया? ओके, तो students now your homework time. ये एक पेज जो हमने रीड किया, इसे आप फिर से अच्छे से हिच करके अच्छे से सही उच्चारण करते हुए और मात्राओं का सही उच्चारण करते हुए आप इस पेज को एक बार फिर से अच्छे से रीड करिएगा। Okay students, okay, so now complete your homework. Bye bye, have a good day.